प्रश्नावली छह दशमलव दो मैथ का ये चैप्टर का नाम है त्रिभुज, जिसको अंग्रेजी में हम लोग कहते हैं triangle. क्या कहते हैं? Triangle कहते हैं। कल हम लोग इस चैप्टर को जब शुरू किए तो सबसे पहले थेल्स का प्रमेय पढ़े थे और थेल्स के विलोम को पढ़े थे। आप लोगों को फिर से एक बात याद दिला दें कि थेल्स का प्रमेय का सूत्र और थेल्स के विलोम का सूत्र आपको याद होना चाहिए कम से कम। अगर आपने उसे प्रूफ करना सीख लिया है तो बेटर है, लेकिन अगर प्रूफ करना नहीं सीखा है, प्रैक्टिस नहीं किया उस पर, तो कम से कम उन्होंने जो प्रूफ किया उस फॉर्मूले को थोड़ा याद रखेंगे। फिर एक बार आपको हम फिगर बना के वो फॉर्मूला दिखा देते हैं और उसके बाद से आप लोग इस फॉर्मूले को याद रखेंगे और उसी फॉर्मूले पे छः दशमलव दो का जो दस प्रश्न है वो सब का सब हल होगा। अगर आपको फॉर्मूला याद नहीं होगा तो हर एक सवाल बनाने में आपको समस्या होगी और कोई ज़्यादा बड़ा नहीं है। आपको याद रखना है ये फिगर अपने माइंड में। ये थेल्स का ही फिगर है। उन्होंने कहा था एडी बटा बीडी, एडी बटा बीडी, आप बीडी कहो चाहे डीबी कहो, उससे कोई अंतर नहीं पड़ता है। एडी बटा इस साइड के लिए उन्होंने बताया था और इस साइड के लिए उन्होंने कहा था एई बटा सी, यही उन्होंने प्रूफ किया था। कब कोई भी दो भुजाएं समान अनुपात में तभी हो होती हैं जब उन दोनों भुजाओं को कोई तीसरी भुजा काटे। बीच से तीसरी भुजा क्या करे, ये तीसरी भुजा है ना, काट रही है, तो डी समांतर बी सी, डी के समांतर कौन है? जब भी कोई दो भुजा एक दूसरे के समांतर होगी तो उनके दो संगत भुजा समान अनुपात में होंगे। दो संगत भुजा क्या होंगे? ये किनका नियम है? थेल्स का प्रमेय का नियम है ये। और थेल्स का विलोम कहता है कि जब दो भुजाएं समान अनुपात में विभाजित होती हैं तो अन्य भुजा तीसरी भुजा के समांतर होती है। अन्य भुजा डी है और तीसरी भुजा ये, इसके क्या होगा? समांतर होगा। समझ गए? तो उन्होंने प्रूफ क्या किया था कि डी समांतर बी सी। ये थेल्स का विलोम और ये थेल्स का प्रमेय, ये दो फॉर्मूला अगर आप याद रखते हो तो आपको किसी भी सवाल को बनाने में परेशानी नहीं होगी। बस थोड़ा सा केयर करना है फिगर में। फिगर कुछ समझने वाला चीज़ होता है इसमें, क्योंकि इस चैप्टर को बढ़िया से वे लोग ही बना पाते हैं जो लोग फिगर को बढ़िया से कैच करते हैं, जो फिगर पे कमांड करना सीख जाते हैं। ये सवाल को आप किस कुछ भी कर लो बना नहीं सकते हो जब तक आप इसके फिगर को नहीं समझोगे। हर एक सवाल में बिना फिगर को समझे आप नहीं बना सकते हैं। तो हम दसों सवाल बनाएंगे और दसों में हम फिगर के बारे में पहले जानेंगे, तब सवाल को बना सकते हैं। ठीक है, तो समय न लगाते हुए हम लोग चलते हैं प्रश्न संख्या एक पर। ठीक है, किताब निकाल लेंगे और देखेंगे किताब में। यहाँ पे आप देख सकते हैं पहला प्रश्न लिखा हुआ है, आकृति छह दशमलव एक सात एक और दो में, मतलब दो आकृति नीचे दी गई है, एक है एक नंबर और एक है दो नंबर। फिगर आप लोगों को दिख रहा है, किताब में भी आपका ये फिगर दिया होगा, बिल्कुल इसी तरह दिखाई दे रहा होगा। उसमें डी समांतर बी सी है, डी समांतर दोनों प्रश्नों में, एक प्रश्न में नहीं बल्कि दोनों में देख लीजिए। ये डी के समांतर क्या है आप देख सकते हैं ना, है ना जी, डी समांतर बी सी है। पहला कह रहा है, पहले में आपको निकालना है ई सी, पहले में क्या निकालना है, तो पहला फिगर आप देख सकते हो, ये निकालना है ई से लेकर सी तक, ये दूरी देख रहे हैं, ई से क्या निकालना है देख लीजिए, यही दूरी निकालना है। और दूसरे में क्या निकालना है, ए से डी, ये दूरी देख रहे हैं, ये दूरी निकालना है। आपको एक नंबर में दो सवाल दिया गया है और दोनों में दो फिगर दिया गया है और दोनों फिगरों में आपको अलग अलग मान निकालना है, सिद्ध नहीं करना है, क्या करना है, अलग अलग मान निकालना है। फिगर दिख रहा है ना सबको? आप लोग थैल्स के प्रमेय में पढ़े थे कि जब दो भुजाएं समांतर हो, दो भुजाएं, तो उनकी अन्य दो भुजाएं समान अनुपात में होती हैं। क्या होती है? अनुपात का अर्थ होता है बाटा। क्या होता है जी? बाटा होता है। यहां पे आप देखेंगे ये जो सवाल है हमारा पहला, पहले हम पहले पे जिक्र करते हैं तब दो नंबर पे चलेंगे। ये एक त्रिभुज है ए बी सी, जिसकी पहली भुजा ए बी, दूसरी भुजा ए सी और तीसरी भुजा और एक अन्य भुजा डी ई है। अन्य भुजा क्या है जी? डी ई है। अगर आप ध्यान से फिगर को देखें तो देखिए ये चार भाग में बटा हुआ है, एक दो तीन, है ना जी। मतलब ये भुजा इधर बटी हुई है दो भाग में और ये भुजा दो भाग में बटी हुई है। अब आपको क्या होगा ना, इस टाइप के प्रश्न में आपको तीन को देगा, एक को नहीं देगा, कहेगा उसको निकालिए। जैसे एक नंबर सवाल में ई सी नहीं दिया होगा, क्या नहीं दिया होगा, और दो नंबर में ए डी नहीं दिया होगा, उसको खाली छोड़ दिया होगा। अब देखिए फिगर में कैसे छोड़ा है। ए से डी का मान दिया है डेढ़ मीटर है, कितना है? डेढ़ मीटर का अर्थ होता है एक दशमलव पाँच मीटर, एक दशमलव। फिर देखिए बी से डी दिया है कितना है, ए से ई दिया है एक सेंटीमीटर। बताइए सी से ई दिया है क्या? ई से सी दिया है कोई? खाली जगह छोड़ा है। यहाँ पे वो क्वेश्चन कर रहा है, कह रहा है कि बताइए कि यहाँ इसका मान क्या है। समझ गए बात को? अब हम लिखेंगे थेल्स के प्रमेय से। थेल्स के थेल्स का प्रमेय कहता है कि ए डी बटा डी बी चाहे बी डी जो मन करे, ए डी बटा बराबर ए बटा ई सी, ए बटा या ए डी का मान बताइए तो कितना है, एक दशमलव बटा डी बी का मान कितना है, तीन है, तो बटा में बराबर ए ई का मान कितना है और ई सी का मान उसको उसी तरह उतार देंगे, क्योंकि जिसको निकालना होता है उसको उसी तरह। बोलिए इसमें किसी को दिक्कत है? अब तिरछा तिरछी एक दशमलव पाँच से इस इसी में क्या करेंगे तो एक दशमलव पाँच ईसी होगा, और तीन में एक से गुणा होगा तो हाइट एक दशमलव पाँच गुणा में तो कहा जाएगा, तो इधर केवल क्या बचेगा, तो उधर पहले से तीन है अब बटा में डेढ़, तो इसी आपको निकालना है, तो डेढ़ से भाग दीजिएगा तीन रुपये में तो कितना आएगा? कितना लोग डेढ़ नहीं समझ रहे हैं। चलिए आपको मैथ के रूप में हटा देते हैं। दशमलव के बाद क्या अंक है बोलिए? तो ऊपर एगो जीरो बैठा दीजिए, तो नीचे पंद्रह होगा, ऊपर तीस, पंद्रह दूना, बताइए इसी का मान कितना आ गया? कोई दिक्कत है इसमें? नहीं बना दीजिएगा, बोलिए एक बार और समझ लीजिए। यहाँ पे आप देख सकते हैं किताब में देखिए एडी का मान कितना दिया है सेंटीमीटर, ए का मान, बीडी का मान और सी क्या करना है, कोई दिक्कत? तो लिखेंगे डी, चूंकि डी समांतर बी सी किताब में दिया है कि डी के समांतर कौन है, तो थेल्स का प्रमेय कहता है कि दो भुजाएं अगर समांतर हो तो उनकी अन्य दो भुजाएं क्या होती हैं, समान अनुपात में विभाजित। एडी बेटा बी डी या ए बेटा है, होगा ना फॉर्मूला। अब सबका मान रख देंगे, एडी का मान एक दशमलव पाँच, बी डी का मान, ए का मान और सी का मान। अरे सी कहे चाहे ई सी कहिए, उससे कोई अंतर। अब तिरछा तिरछी, तो देखिए एक दशमलव पाँच में गुणा करेंगे सी से तो एक दशमलव पाँच सी आएगा। ऐसे देख रहे हैं, तिरछा तिरछी आई तीन है कम होगा ना। बोलिए कोई दिक्कत है जी? अब एक दशमलव पाँच गुणा में तो कहाँ जाएगा, बटा में जाएगा ना, तो एक दशमलव पाँच गुणा में तो चला गया बटा में। अब कितना लोग को ये, हम तो डायरेक्ट कह देते हैं कि तीन में भाग दीजिए, डेढ़ से तो दो मर्द में कटेगा। अब कितना लोग कंफ्यूज हो जाते हैं कि ऊपर तो तीन है नीचे पंद्रह है, तो पंद्रह के पड़ा में तीन कहाँ आता है? अरे वो पंद्रह नहीं है, वो डेढ़ है, एक दशमलव पाँच है। उस कंफ्यूजन को दूर करने के लिए हम क्या कर देते हैं कि दशमलव के बाद कै अंक है तो उसके ऊपर एगो जीरो क्या करेंगे, बैठा देगा, दशमलव हट जाएगा। दशमलव क्या होगा, तो तीस बटा पंद्रह है तो पंद्रह दूना है, तो सी का मान कितना आ गया? कोई दिक्कत है? हाँ। और इसी टाइप से इसी टाइप से तो आप लोग दो नंबर इसका बना लीजिएगा। चलिए उतार लीजिए।
बना के देखा। हाँ सर, यहीं पर बना के दिखाएं।
अब हमारा दूसरा सवाल है, किसी त्रिभुज पी क्यू आर की भुजाओं पी क्यू और पी आर पर क्रमशः बिंदु ई और एफ स्थित है। एक त्रिभुज है जिसका नाम है पी क्यू आर। क्या नाम है? मान लीजिए वो त्रिभुज है ये पी क्यू आर। कह रहा है कि पी क्यू और पी आर, पी क्यू और पी आर पर क्रमशः बिंदु कौन कौन है? ई और, यानी पी क्यू पर ई है और पी एफ पर एफ है। ई है और इस पर एफ है, और दोनों को क्या करना है? मिला देना है। निम्नलिखित में से प्रत्येक स्थिति के लिए बताइए कि क्या ई एफ समांतर क्यू आर है। मतलब नीचे तीन सवाल दिया है, दो नंबर में कितना सवाल है और तीनों में आपको बताना है कि क्या ये जो ई एफ है इस क्यू आर के समांतर है कि नहीं है। देख रहे हैं, ये दोनों रेखाएं समांतर तभी होंगी जब इनकी अन्य दो भुजाएं समान अनुपात में बराबर होंगी। समान अनुपात में क्या होंगी? बराबर होंगी। जैसे कि अभी हमने एक नंबर सवाल बनाया है ना कि उसमें तीन को देगा दे रहा है, एक नहीं दे रहा है, तो हम लोग चौथा निकाल रहे हैं। इसमें चारों देगा, इसमें और तिरछा तिरछी गुणा करके चेक करना है कि दोनों बराबर आ रहा है कि अगर बराबर आ गया, क्या हो गया जी? अगर बराबर आ गया तो समांतर होगा, अगर बराबर नहीं आया तो समांतर नहीं होगा। जैसे कि मान लीजिए, कहने का मेरा सेंस ये है कि यहां पे देखेंगे, मान लीजिए कि थेल्स के प्रमेय से पी क्यू बटा ई क्यू, पी क्यू बटा और ये पी एफ बटा एफ आर, पी एफ बटा एफ आर। मान लीजिए पी क्यू का मान दो है, ई क्यू का मान चार है, ठीक है, और पी एफ का मान पाँच है, पी एफ का मान पाँच है और एफ आर का मान दस है। ऐसे मान लेते हैं। आप चारों का मान देगा तो ऐसे सजा देंगे ना, और सजाने के बाद क्या करेंगे? तिरछा तिरछी क्रॉस मल्टीप्लाई क्या करेंगे जी? गुणा करेंगे। दो दहाइयाँ बीस, चार पचे। बताइए दोनों बराबर है कि कम बेस है? तो कहेंगे ई एफ के समांतर क्यू आर है, ई एफ के समांतर अगर बराबर नहीं आया तो तो समांतर नहीं है, सिंपल है, कोई दिक्कत है? चलिए इसके पहले सवाल को बताते हैं, ठीक है। जैसे यहाँ पे आप देख सकते हो एक त्रिभुज है पी क्यू आर, देख रहे हैं पी क्यू आर दिख रहा है जी, और उसमें एक आ दो नंबर सवाल में देखिए फिगर नहीं दिया है, अपने से फिगर बनाना है। जैसे यहाँ पे हमने फिगर बनाया है पी क्यू बनाया है ना, तो पी बटा ई क्यू और पी ए बटा एफ आर, और बताना है कि ये जो ई एफ है इस क्यू आर के समांतर है कि नहीं है। बराबर आएगा तो समांतर, नहीं आएगा तो समांतर नहीं है। अब आप एक नंबर सवाल को किताब में देखिए तो पी का मान कितना दिया है, किताब में दिया है, ई क्यू का मान, पी एफ का मान और एफ का मान दिया है ना। तो थेल्स के थेल्स का नियम क्या कहता है, पी बटा और पी ए बटा, मतलब पी ए बटा आर एफ कहाँ से आया इस फिगर से। अब आप लोग मत सोचे sir A B C D बनाते ही पी एफ कहाँ से आ गया, अरे कोई जरूरी ए बी सी डी आएगा, यहाँ पे कोई अंक देगा कुछ भी देते इसके बटा में ये और इसके बटा में ये हो जाएगा, समझे ना। अब चारों का मान दे दिया, अब लिखेंगे थेल्स के नियम से चाहे प्रमेय से, और इसके फॉर्मूले के अनुसार सबका मान क्या करेंगे रखाएंगे। जैसे P का मान पूछ रहा है, पहले किसका मान पूछ रहा है, तो P का मान कितना है, तो तीन दशमलव नौ। फिर पूछ रहा है किसका मान, तो तीन बराबर पी एफ का मान और आर एफ का मान। कोई दिक्कत है? अब इसमें तिरछा तिरछी क्या करेंगे, गुणा करेंगे। अब गुणा करते हैं, तीन दशमलव नौ में दो दशमलव चार से और तीन से तीन दशमलव गुणा करके दिखा रहे हैं। देखिए ध्यान से कैसे गुणा किया जाता है। चार नवा छत्तीस के हासिल एक होगा, तीन होगा, और चार तीन बारह, बारह तीन दूना बार अठारह का हासिल और दो तीन छः, अब छः का छः, आठ पाँच तेरह के आ एक सात आठ एक। अब दशमलव के बाद देखो इसमें कितना अंक है, आ इसमें कै गो है, तो एक गो एक गो, तो इधर से गिन लो एक दो गो अंक के बाद क्या लगा दो दशमलव, दो अंक के बाद क्या लगा दो, तो छः तीन के बाद लग जाएगा दशमलव, तो हो जाएगा आपका नौ दशमलव। कोई दिक्कत है बोलिए? उसी तरह आप चाहें तो इसको भी गुणा कर सकते हैं, देखेंगे कि बराबर आ रहा है कि। चलिए अगर मान लीजिए ये नहीं करना है तो एक अन्य तरीका भी है इसका, वो क्या है तो देख लीजिए। तीन से इसको कटा देंगे, तीन एकम बीच में दशमलव, तीन तरीका नहीं हो जाएगा, ऐसे भाग दोगे तो तीन एकम कट जाएगा, नौ उतारेगा तो दशमलव भी तो है, तीन तरीका क्या हो गया, कितना आया, तो यहाँ पे हमने क्या लिख दिया है, कोई दिक्कत है? अच्छा ये छत्तीस है और ये क्या है, मान लो मन में दशमलव है उससे कोई दिक्कत नहीं, मान लो कि वो छत्तीस और ये क्या है, तो आप बताइए बारह से दोनों कट जाएगा, बारह तिहाई बारह दूना, आ दशमलव बीच में है तो दशमलव लगाएंगे। कोई कोई तरीका, आप चाहो तो तिरछा तिरछी भी गुणा कर सकते हो, और चाहो तो ऐसे भी कटा के ला सकते हो, ये आपके ऊपर डिपेंड करता है कि आप कैसे करना चाहते हो। आप तिरछा तिरछी क्या करेंगे, अब एक दशमलव तीन में गुणा करेंगे,
दो
दो तिहाई दो एकम दो एकम होगा ना, तो आपका हो जाएगा दो दशमलव, सॉरी यहाँ पे थोड़ा सा मिस्टेक हो गया है क्योंकि तेरह है और दो है, तो तेरह दूना दशमलव के बाद कितना अंक है, एक अंक है, इधर का एक अंक है, तो दो अंक के बाद क्या लगेगा, एक दो यहाँ पे, इसके बाद कोई अंक नहीं है तो, तो यहाँ पे होगा जीरो दशमलव दो छः, जीरो दशमलव, और इधर क्या बच गया, जीरो दशमलव, बताइए बराबर आ रहा है? नहीं ना आ रहा है, तो कहेंगे इसलिए ई एफ समांतर क्यू आर, अगर बराबर आ जाता तो हो जाता, बराबर नहीं है तो समझ गए बात को। तो इसी तरह इसके दो नंबर बना लीजिएगा, तीन नंबर, तो आप लोग इसका दो और तीन बनाइए, ठीक है ना। अब चलिए इसको उतार लीजिए। दो नंबर और तीन नंबर में यही फिगर आएगा, फिगर नहीं बदलेगा। हाँ उतारिए। यहाँ पे एक सुधार कीजिएगा, एक दशमलव छः नहीं लिखेंगे, जीरो दशमलव दो छः लिखेंगे, ठीक है ना।